Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे और मैं भी एकदम भली चंगी हूँ। आज का व्लॉग मैं मिड मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ और मैं वो रूटीन आपके साथ शेयर करूँगी कि जब मैं पूजा पाठ नहीं करती हूँ तो मैं उन दिनों क्या करती हूँ, ऐसा क्या काम घर में करती हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने एक मैटी धो दी है। तो ये जो मैटी है ना, इस पर मैं आयरन वगैरह करती हूँ और पूरी विंटर हम लोगों ने इस पे बिताई है। बीच में मैं धो भी लेती थी, लेकिन मैं वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जब मैं पूजा पाठ नहीं करती हूँ तो घर के ऐसे कौन से काम करती हूँ। तो घर में मेरे बहुत सारे काम होते हैं, मेरे क्या हम सभी के घर में बहुत काम होते हैं। तो मैंने सोचा ये आंगन भी धो दूं, क्योंकि मैटी धोने से पूरा आंगन भी गीला हो गया था और मुझे वैसे भी आंगन धोना था। और ऊपर वाला जो आंगन दिख रहा है वो मैंने धुला और मुझे पता नहीं कब कैमरा ऑफ हो गया, मुझे कुछ पता नहीं चला, तो उसका वीडियो नहीं बन पाया। तो बस नीचे थोड़ा सा सर्फ डाल के और स्क्रब कर दे रही हूँ और बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और झाड़ू लगा दूँगी ताकि पूरा आंगन एकदम क्लियर हो जाए। और ये जो विंडो है ये भी मुझे धोनी थी, तो बस ये सारी मैं धो दूँगी। और इस टाइम मैं वही करती हूँ जो मैं पूजा पाठ करती हूँ तब नहीं कर पाती, क्योंकि वो रूटीन पूरा अलग हो जाता है। पूजा करो, शावर लो और बस नहाओ धो, है ना। और अब ये क्या होता है ना, मैं ऐसा काम देखती हूँ कि जो कई दिनों से पेंडिंग पड़ा होता है, जो कि महीने में एक ही बार होता है। जैसे कि कपड़ों में आयरन करना, ढेर सारे कपड़े हो जाते हैं आयरन करने के लिए, और कपड़े अच्छे से व्यवस्थित लगाना। जैसे कि अब सीज़न आ गया है गर्मियों का और सर्दियाँ जाने वाली है, तो मैं जो भी स्वेटर वगैरह कोई भी नहीं पहनता है तो वो उनको धीरे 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 करके एक एक दो दो करके धो के और आयरन करके रखती जाती हूँ इन दिनों में। साथ ही साथ जो भी घर की साफ़ सफाई है वो करनी पड़ती है, क्योंकि साफ़ सफाई महीने में एक बार पूरे घर की ज़रूर होनी चाहिए और मैं करती भी हूँ। लेकिन अभी क्या हुआ, मैंने अभी ही जस्ट की है, आपके साथ शेयर भी की है साफ़ सफाई, तो फिर मैंने वो आपके साथ शेयर नहीं करी।
और ये देखिए पूरा आंगन मैंने धो दिया है और ये बहुत जल्दी सूख भी जाएगा क्योंकि धूप बहुत तेज़ है और मेरी श्वास फूलने लगी है। <laughs> और यहाँ पर ये मैटी डली है तो ये भी सूख ही जाएगी। ओके, यहाँ पे मैंने अपनी ड्रेसिंग टेबल भी साफ़ कर दी थी, जो कि मैंने आपको दिखाया नहीं because of मैं कई बार दिखा भी चुकी हूँ, इसलिए मैंने इग्नोर किया। और ये सारा सामान जो रखा है सारा मैंने पोंछ के रखा है। और हाँ, ये जो प्लांट है ना, इसको मैंने अपने रूम में रख दिया because of बहुत सारा।
इसको धूप में रखा ना तो इसके नीचे के जो लीव है ना वो सूख चुके थे, ये देखिए येलो हो गए हैं। तो अब मैं इसको ठंडक में रखूँगी क्योंकि धूप एकदम से बढ़ गई दो दिनों से और मैंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, लेकिन ऊपर से काफ़ी अच्छा है, नीचे इसके लीव हैं वो बिगड़ गए हैं। तो बस अब ये वैसे इंडोर प्लांट है तो अंदर रखना चाहिए, लेकिन अभी ठंड थी तो मैंने बाहर रखा था। ओके, तो इतना सारा काम हो गया है। सो, अभी अभी मैंने शावर लिया है और मैं हो गई हूँ रेडी। मैंने ना बस एक पीछे बन बना लिया है और मैंने सर पे पल्लू लिया है because of uh, मैं दिखाऊंगी मेरी छोटी सासू मॉम आई है, तो इसलिए जब भी कोई घर में आता है तो पल्लू लेना ही पड़ता है मुझे। तो बस मैंने पल्लू ले लिया है और ऑलरेडी मैं खाना को बहुत लेट हो गई हूँ, तो चलो खाना बनाती हूँ क्योंकि दोपहर के एक बज गए हैं, मैंने अभी कुछ नहीं बनाया। तो मैंने सोचा पहले आपसे बात कर लेती हूँ, उसके बाद खाना बनाती हूँ, क्योंकि मम्मी जी, पापा जी, छोटी सासू माँ और इनको सबको मतलब भूख लगी होगी, तो चलो मैं बनाती हूँ। वैसे मैंने सब्जियाँ वगैरह बना के ही मैंने सफाई की थी, तो कपड़े हैं वो मैं बाद में धुलूँगी। और चलो पहले किचन में चल के गर्मा गर्म रोटियाँ बना लेती हूँ, उसके बाद सबको खिला पिला के फिर आपसे बात करती हूँ।
और बस पापा जी को खिलाकर, इनको खिलाकर दोनों को गर्मा गर्म रोटियाँ और हम लोगों ने तीनों ने अपनी इकट्ठी बना ली। और हम लोग बैठ के अब लंच करेंगे, बातें करेंगे, गप्पे मारेंगे, बस ऐसे ही यही होता है। तो बस एक बहू का जैसे कि कर्तव्य है सबकी थालियाँ लगाना, सबको खिलाना, उसके बाद खुद खाना। तो मैंने बोला मैं बाद में खाऊंगी, मम्मी बोली नहीं तुम भी बैठ जाओ नहीं तो फिर लेट हो जाओगी, तुम्हें भी भूख लगाई होगी। और उसके बाद मैंने किचन वगैरह सारा काम निपटा के किचन क्लीनिंग, बर्तन वगैरह साफ़ करके यहाँ पर मैं बैठी थी, सोच रही थी श्रेय का टाइम हो आ, आ गया है, अब वो आने वाला होगा घर पे। बस इतने में ही मुझे गाड़ी की वैन की आवाज़ सुनाई दी और श्रेय की वैन भी आ गई थी। मैं खुश हो रही थी, मैंने कहा अब ही आके परेशान करेगा, अब मैं एडिटिंग नहीं कर पाऊँगी वीडियो की। तो बस यही। और ये लीजिए बातों ही बातों में श्रेय आ भी गया था और ये देखिए <laughs> ऐसे भाग के आता है। आज सैटरडे है तो उसने कलर्ड कपड़े पहन के वो स्कूल गया था एंड उसका सबसे पहले काम होता है मम्मा को हगी करना, स्कूल जाते वक्त मम्मा को हगी करना और आते वक्त भी मम्मा को हगी करना, यही होता है। और अब बस वो बैठ के आया शांति से, क्योंकि बच्चे भी यार सुबह आठ बजे से दोपहर दो बजे तक जब वो रहते हैं स्कूल में काफ़ी थक जाते हैं। तो बस मैं उसको पानी दूंगी, उसके बाद वो हाथ पैर वगैरह वॉश करेगा, फ्रेश होगा और जब तक मैं उसका खाना लगा दूंगी फिर आराम से बैठ के खाना खाएगा। सैटरडे है तो आज वो फुल एंजॉय करने वाला है मम्मा पापा के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ। उसके बाद फिर संडे है तो संडे को स्कूल तो जाना नहीं है, फिर सुबह खूब सोएगा, यही उसका रूटीन रहता है।
और उसको ना खाना नहीं खाना था, मैंने कहा श्रेय खाना दे, तो बोला नहीं मम्मा कुछ अलग बनाओ, मुझे कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है। तो मैंने कहा ऐसा मैं क्या मीठा बना दूँ, तो फिर मेरे पास ना ये केक पड़े हुए थे ब्रिटानिया के, तो बस मैं इन्हीं का बना रही हूँ पेस्ट्री। एंड उसको पता नहीं अभी कि मैं क्या बना रही हूँ, लेकिन उसको बहुत पसंद आई थी, बहुत ज़्यादा। आप ट्राई कीजिए अपने बच्चों के लिए। तो केक का ना मैंने चूरा बना दिया, एकदम क्रम्बल क्रम्बल कर दिया। और उसके बाद एक कटोरी ले लीजिए या आप कप ले लीजिए ग्लास का। उसके बाद एक लेयर लगा दी है मैंने केक की तोड़ के इस तरीके से। और यहाँ पे मैं हर्शीज़ का चॉकलेट स्प्रेड ले रही हूँ, आप चाहो तो न्यूटेला का भी ले सकते हो, बट मेरे पास फ़िलहाल यही था तो बस मैं ये ले लूँगी। एक लेयर ब्रेड की, एक लेयर चॉकलेट स्प्रेड कर दीजिए, फिर एक लेयर ब्रेड की, फिर एक लेयर चॉकलेट स्प्रेड करके इस तरीके से हमें चॉकलेट पुडिंग बनानी है। और ये बहुत टेस्टी लगा था। एक्चुअली ये मेरी खुद की रेसिपी है, मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाई और सच में बहुत अच्छी लगी, बहुत ज़्यादा, और बहुत क्विक बन जाती है। ब्रिटानिया की जगह आपके पास होममेड केक हो तो आप वो भी ले सकते हो। और बस दूसरा वाला केक का लेयर डाल के उसको भी प्रेस कर दिया और थोड़ा सा चॉकलेट स्प्रेड डाल देंगे। और ऊपर से आप टॉपिंग पे कुछ भी डालना चाहो, आपके पास आइसक्रीम हो या चॉकलेट जैम हो या कुछ भी हो, चॉकलेट हो, जैम हो, कुछ भी, मतलब मेरे पास ना टॉपिंग के लिए ये मैंने रेनबो स्प्रिंकल मंगाए थे, ऑनलाइन मंगाया था मैंने अमेज़ोन से, I think आपके साथ शेयर भी किया था व्लॉग में, राइट। तो मैं ये डाल दूँगी और ये बहुत कलरफुल लग रहा है। श्रेय के ये फेवरेट टॉपिंग है, उसको बहुत पसंद आती है। और ये लीजिए बन के तैयार है, दो मिनट में बन के तैयार हो गया था। आपके बच्चों को भी कुछ भी शाम को या ऐसा कुछ खाने का मन करे तो आप बना सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। ट्राई ज़रूर कीजिए इसको और मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में आपको कैसी लगी। और अभी है शाम का टाइम, शाम में मैं रेडी होती हूँ क्योंकि मैं सुबह शावर लेती हूँ तो मैं सुबह हो जाती हूँ रेडी, और शाम को भी मैं होती ही हूँ। लेकिन इन दिनों शाम को कोई पूजा पाठ नहीं होती, तो फिर मैं क्या करती हूँ, आराम से बैठ के टीवी देखती हूँ या तो फिर मम्मी या फिर अमीषा से बात करती हूँ, या तो फिर मुझे कपड़ों की थोड़ी बहुत सिलाई करनी होती है, जैसे कि कुछ फट जाता है श्रेय का यूनिफॉर्म या उसके कपड़े, तो उस पर मैं सिलाई वगैरह लगा देती हूँ। ये सारा काम जो पेंडिंग होता है उसको मैं निपटाने का सोचती हूँ इस एक घंटे में।
और मैं हो गई हूँ रेडी और <clears throat> अब मुझे बनाना है डिनर। और सच में मैं अभी देख रही हूँ वीडियो में मुझे ये वाला प्लांट बहुत अच्छा लग रहा है, देखने में भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब कि थोड़ा बहुत चेंजेस होना चाहिए, है ना, रूम में, घर में, हर जगह। और आज मैं डिनर में बहुत स्पेशल चीज़ बनाने वाली हूँ एंड वो है पनीर टिक्का एंड पनीर टिक्का मसाला, क्योंकि मेरे हस्बैंड को पनीर टिक्का पसंद है और मुझे पनीर टिक्का मसाला पसंद है, तो मैं आज वही बना रही हूँ। और मेरे ससुर जी और सासू माँ वो खाते नहीं है, तो उनके लिए मैं आलू के पराठे या उनसे पूछ के जो भी वो खाएंगे वो बना दूँगी। तो बस वही है। अब चलिए चलती हूँ किचन में। आपको थोड़ी बहुत बैकग्राउंड वॉइस आ रही होगी क्योंकि मेरा प्रेशर कुकर रखा है जिसमें मैंने आलू को बॉईल होने के लिए रखा है। और मुझे आज हेयर ऑयलिंग करनी थी बट नहीं की, मैं सोच रही हूँ कल ही करूँगी। और चलो चलते हैं किचन में, खाना वाना बनाते हैं। रेसिपी इस ब्लॉग में नहीं हो पाएगी क्योंकि ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा। पनीर टिक्का मसाला की रेसिपी आपको नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेगी। ओके, चलो किचन में चलते हैं, देखते हैं क्या प्रिपरेशन हुई है, क्योंकि दूध वगैरह भी मैं पकने के लिए रखा ही थी। चलो आइए।
और सैटरडे है तो ऑब्वियसली वीकेंड है, तो वीकेंड में कुछ ना कुछ स्पेशल तो बनता है ना, तो सैटरडे को ही मैं बना देती हूँ स्पेशल, क्योंकि संडे को फिर हम लोग सोचते हैं जितना हो हम एक दूसरे को टाइम दे पाएँ, तो मैं किचन में कम टाइम बिताती हूँ। और बस पनीर टिक्का मसाला बनके तैयार है। ये सब्ज़ी ना ऑलरेडी एक अपने आप में हैवी फूड है, तो फिर मैंने ना इसके साथ कोई पराठा या कोई कुलचा नहीं बनाया। ये बोले कि चलो रोटियां बना दो, रोटियां अच्छी भी लगेंगी, हैवी के साथ लाइट कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा। और मैंने सैलेड काट दी थी। तो बस यही है आज का हमारा सिंपल और बहुत ज़्यादा टेस्टी सा डिनर। और यस, ये पनीर टिक्का की रेसिपी आपको नेक्स्ट ब्लॉग में मिल जाएगी। और इन दिनों में मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ, तो मैं जितना होता है मैं जल्दी जल्दी काम निपटा के फिर आराम करते हैं या हम मूवी देखते हैं, क्योंकि कहते हैं कि इस टाइम में ना हम लोगों के साथ कोई टाइम बिताने के लिए हो तो हमें अच्छा लगता है। आ, तो यही है। और बस व्लॉग को यहीं पर स्टॉप करना चाहूँगी। बाय।